हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से <clears throat> BHEL की। BHEL जो कि एक रेंज के अंदर बना हुआ है स्टॉक, यहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन है इसका। आप देखेंगे 2020 से ही इस लाइन के नीचे स्टॉक जो है नहीं गया है और इसके ऊपर ही स्टॉक जो है बना हुआ है। ऊपर के लेवल पे देखें तो इस टाइप से यहाँ पर एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है स्टॉक और बार बार जब भी इस लाइन को ब्रेक करता है तो मोमेंटम बनता है, बट स्टॉक जो है इस लाइन को ब्रेक नहीं कर पा रहा है, जो कि 56 57 के लेवल पहले बनते हैं। अगर उस लाइन को अगर स्टॉक जो है ब्रेक करके ऊपर की तरफ क्लोजिंग दे तो स्टॉक जो है ऊपर बन सकता है। आप देखेंगे यहाँ पर भी स्टॉक 56.55 तक गया था पर 57 की क्लोजिंग नहीं दे पाया है। तो यहाँ पर 57 की क्लोजिंग देना, देने के बाद स्टॉक के अंदर कुछ अपवर्ड मूवमेंट बनेगा, अदरवाइज स्टॉक ऊपर जाता हुआ नज़र नहीं आएगा। नीचे के जो लेवल्स हैं आप क्लियरली देख सकते हैं, इन लेवल्स के आसपास स्टॉक जो है बार बार जो है सपोर्ट बना रहा है अपना। अगर इसको ब्रेक करता है तो स्टॉक काफ़ी वीक हो सकता है। अगर वीकली चार्ट के ऊपर देखें तो 39.57 के आसपास की आरएसआई है, जो कि काफ़ी वीक स्ट्रक्चर को शो कर रही है। अगर डेली टाइम फ्रेम पे देखें तो थोड़ा सा और क्लोजली आप देख सकते हैं, यहाँ पर स्टॉक ने इस लाइन से पहले भी, ये जो सपोर्ट लाइन इसकी है, जो मेन सपोर्ट लाइन है, उससे पहले भी इसने ऊपर का ट्रेंड दिखाना स्टार्ट किया था और आप ये देख सकते हैं एक अच्छा सपोर्ट इस लाइन के ऊपर बना था। ऊपर के लेवल जैसे मैंने बताया ये स्टॉक जो है 57 के, के ऊपर क्लोजिंग नहीं दे पा रहा था और इसके नीचे ही अब आता हुआ नजर आ रहा है। जो इसकी जो ट्रेंड लाइन थी इसको भी इसने यहाँ पे ब्रेक कर दिया है जो डेली टाइम फ्रेम के ऊपर। तो स्टॉक जो है इस लेवल तक भी आता हुआ नज़र आ सकता है, जो कि लेवल बनते हैं ऑलमोस्ट अगर आप देखें 47 के आसपास के, तो 46.80 या 47 तक स्टॉक जो है फिसलता हुआ अब नज़र आ सकता है, क्योंकि इस ट्रेंड लाइन के ऊपर इसने काफ़ी टाइम निकाला है और उसके बाद जब इसका ब्रेक डाउन दिया है तो स्टॉक जो है अब 47 के लेवल यहाँ पर दिखाता हुआ नज़र आ सकता है। ऊपर के लेवल के लिए सबसे ज़रूरी है इसके लिए 57 का ऊपर क्लोज देना, तभी ये स्टॉक जो है 72-80 तक के लेवल दिखा सकता है, अदरवाइज जो है स्टॉक के अंदर मोमेंटम बनता हुआ नज़र नहीं आएगा। तो शॉर्ट टर्म के लिए अगर आपको देखना है तो उसको थोड़ा और छोटे टाइम फ्रेम पे देखते हैं कि स्टॉक किस टाइप से ट्रेड कर रहा है। तो आप देखेंगे इस टाइप से पूरा का पूरा स्टॉक जो है चल रहा है। यहाँ पर आप देखिए जो मैं आपको 57 की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर भी आप देखेंगे 57 से पहले रिजेक्ट हुआ, अगेन जो है यहाँ पर स्टॉक जो है 57 के ऊपर जो है सस्टेन नहीं कर पाया और नीचे आता हुआ नजर आया। नीचे की लाइन इस टाइप की थी, इसको भी इसने ब्रेक डाउन किया। तो नीचे के लेवल जो है सबसे पहले 47.5 और 47 के बीच में कहीं स्टॉक जो है आता हुआ नजर आ सकता है। ऊपर के लेवल के लिए सबसे पहले 52.5 के आप क्लोजिंग ऊपर देना काफ़ी ज़रूरी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं 52 और 52.5 के ऊपर की क्लोजिंग, देन 55 और उसके बाद ये स्टॉक जो है दोबारा 57 के ऊपर जाता हुआ नज़र आ सकता है। तो ये शॉर्ट टर्म के रजिस्टेंसेज हैं, बट अगर आप शॉर्ट लॉन्ग टर्म का रजिस्टेंस या मीडियम टर्म का रजिस्टेंस देखें तो 57 रुपीज़ का स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस यहाँ पर है 57 रुपीज़ के आसपास का, जिसको क्लोज करके ऊपर जाना जरूरी है। शॉर्ट टर्म की अगर बात करें तो 52.5 का एक रेजिस्टेंस जोन है, इसके ऊपर की क्लोजिंग ज़रूरी है। तो ये जो आप देख रहे हैं दोनों टाइप के मैंने आपको जो रेजिस्टेंस है वो बताए हैं 52.5 और 57। नीचे के लेवल जो है 47.5 को ये दिखाता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट ऑलरेडी हो चुका है। तो धीरे धीरे स्टॉक हो सकता है यहाँ से वीक होता हुआ नजर आए। अगर अगेन इस लाइन के ऊपर चला जाता है स्टॉक एक या दो दिन के अंदर, तब अगेन जो है स्टॉक एक अप ट्रेंड पकड़ सकता है और 57 तक पहुंच सकता है। बट 57 को क्रॉस करना अभी इसके लिए थोड़ा सा पॉसिबल लग नहीं रहा है, जिस टाइप का चार्ट पैटर्न है। तो आप अगर इसके अंदर किसी टाइप की ट्रेडिंग कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो इन लेवल्स को जरूर ध्यान रखिए। शॉर्ट टर्म या मीडियम टर्म के लिए 52.5 और लॉन्ग टर्म के लिए अगर 57 को क्रॉस करके ऊपर जाना जरूरी है। नीचे के लेवल ऑलरेडी ये ब्रेक कर चुका है और धीरे धीरे स्टॉक हो सकता है कि 47.5 के लेवल दिखाता हुआ नजर आए। अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो स्टॉक काफ़ी वीक होगा और हो सकता है फिर 44 के लेवल भी दिखाता हुआ नजर आए। तो इन लेवल्स के ऊपर नज़र रखिए अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं चाहे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। थैंक यू, धन्यवाद।